Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे subordinate service selection board Punjab government की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर इनवाइट की गई है। Advertisement number zero two slash two thousand twenty one junior draftsman post के लिए। इसका फ्रेंड्स ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपके फॉर्म है वो 16 जनवरी 2021 से स्टार्ट हो चुके हैं। सबमिट करने की जो डेट है ये आपके 11 फरवरी 2021 रहेगी और लास्ट डेट जो है पेमेंट करने की वो 15 फरवरी 2021 आपकी रहने वाली है। अब यहाँ पर जो वैकेंसीज हैं वो आपको यहाँ पर डिटेल दी गई है और इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो अगर आप फुलफिल करते हैं, जिसमें फ्रेंड्स आपका मैट्रिकुलेशन प्लस में टू ईयर का सर्टिफिकेट ऑफ ड्राफ्टमैनशिप जो कि फ्रेंड्स सिविल में या मैकेनिकल में है, या फिर तीन साल का डिप्लोमा है आपके पास, तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सकें। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पर बात करेंगे कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मिलता है login section, user name and password. तो friends user name and password को नया आप जनरेट करेंगे, इसके लिए आपको न्यू यूजर का ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है आप किस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, उस पोस्ट को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी आपको फिल करनी है। सबसे पहले देना है आपको नाम, इसके बाद आपको देनी है आपकी मेल आईडी, इसके बाद आपको आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर और यहाँ पर आपको एक पासवर्ड जनरेट करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कोई भी गाइडलाइन अभी नहीं है पासवर्ड से रिलेटेड, तो आप भी यहाँ पर अल्फा न्यूमेरिकल पासवर्ड जनरेट करें और इसके बाद यहाँ से इसको कंफर्म करें और इसके बाद जो एक कैप्चा कोड है ये डालकर आप यहाँ से इसको एग्री करेंगे और रजिस्टर टैब पर क्लिक करेंगे। तो कुछ बेसिक जानकारी है, ज़्यादा कुछ यहाँ पर पूछा नहीं गया है। नाम, mail ID, mobile number, password जो कि अल्फा न्यूमेरिकल आप बनाइए और उसके बाद यहाँ से रजिस्टर टैब पर क्लिक कीजिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और जो आपके लॉगिन डिटेल्स हैं वो फ्रेंड्स आपको सेंड कर दी जाएंगी आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर और साथ में आपके रजिस्टर मेल आईडी पर। तो अपनी मेल आईडी या मोबाइल पर जो एसएमएस है उसको आप ओपन करेंगे, उसमें जो यूज़र नेम एंड पासवर्ड है वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है ये ओपन हो जाता है, मतलब आपका डैशबोर्ड ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पर तीन स्टेप है आपके, एप्लीकेशन फॉर्म, पेमेंट और इसके बाद लास्ट में आपका प्रिंट। अब यहाँ पर पेमेंट की डिटेल्स आपको दी गई है, कितना कितना पेमेंट आपको यहाँ पर जमा करवाना है और इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो ये you can save and edit the application form final submit, और अगर आप एक बार सबमिट इसको कर देंगे फिर उसके बाद आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। ये चीज़ आपको स्टार्टिंग में ही यहाँ पर बता दिया है। यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस हैं, इंस्ट्रक्शंस के बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पर सबसे पहले है बेसिक इन्फो, इसके बाद एकेडमिक इन्फो और उसके बाद आपका मेक पेमेंट का ऑप्शन है और इसमें आपका जो फॉर्म है पेमेंट कंप्लीट करने के बाद आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप क्लिक करेंगे बेसिक इन्फो वाले ऑप्शन पर।
यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा और फॉर्म स्टार्ट होने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए फादर नेम आपको एंटर करना होगा, इसके बाद मदर नेम आपको एंटर करना है, इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ DOB आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो इस कैलेंडर के माध्यम से आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट करके एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो जेंडर है वो आपको सेलेक्ट करना है, आपका मैरिटल स्टेटस मैरिड है या अनमैरिड है ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने होंगे जेपीजी फॉर्मेट में, पीएनजी फॉर्मेट में। अब यहाँ पर जो फोटो है वो 30 से 100 केबी के बीच में और सिग्नेचर आपका 30 से 50 केबी के बीच में आप अपलोड करेंगे। और ये फ्रेंड्स आप जेपीजी या पीएनजी कैसे भी अपलोड कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर इनको अपलोड करते हैं और फोटो एंड साइन का प्रीव्यू आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। उसके बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है, अगर आप कोई एक्स्ट्रा मोबाइल नंबर आपके पास है आप दे सकते हैं, नहीं तो अपने पेरेंट्स का भी देना चाहें दे सकते हैं, बाकी ये मैंडेटरी नहीं है। आपका कोई भी आईडी प्रूफ आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर Aadhaar card, PAN card, electronic ID मतलब वोटर आईडी, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, कोई भी एक ऑप्शन को आप चूज कर लें और उसका जो नंबर होता है वो आप देना होगा। जैसे आधार कार्ड का 12 डिजिट का नंबर होता है, आपका पैन कार्ड का 10 डिजिट का नंबर होता है, तो आप यहाँ पर वो नंबर्स यहाँ एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देनी है आपकी नेशनलिटी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, general, SC, ST, OBC, PH, आप जो भी कैटेगरी सेलेक्ट करना चाहें कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आपका डोमिसाइल पंजाब है तो यस आप क्लिक करेंगे और अगर नहीं है तो आप यहाँ पर नो भी कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स अगर आप पंजाब के निवासी नहीं है तो आप जनरल में ही काउंट होंगे, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। साथ में फ्रेंड्स एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर आपने पढ़ा है तो पंजाबी एज ए सब्जेक्ट आपने मैट्रिकुलेशन टेंथ तक पढ़ा है तो ही आप इसमें एप्लीकेबल होंगे, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद यहाँ पर देना है आपको कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, मतलब पूरा एड्रेस आप लिखेंगे। मैंने अभी सैंपल के तौर पर लिख दिया है। आपका जो भी एड्रेस है वो आप यहाँ लिखेंगे, आपका सिटी लिखेंगे, पिन कोड लिखेंगे, आपका जो स्टेट है जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, आपका डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। कॉरेस्पॉन्डेंस परमानेंट सेम है, टिक कर दीजिए, ये ऑटोमेटिक कॉपी हो जाएगा। अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री भी कर सकते हैं। इसके बाद कुछ डिटेल्स हैं जो कि आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं, जैसे क्रिमिनल केस रजिस्टर्ड है, कन्विक्टेड है आप क्रिमिनल केस में, वर्किंग है पहले से गवर्नमेंट एम्प्लॉय में, आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए नहीं चाहिए, पंजाबी आपने टेंथ लेवल या उसके इक्विवेलेंट लेवल या हायर लेवल पे पढ़ा है नहीं पढ़ा है, ये आपको यस करना ही होगा। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग करेंगे। इसके अलावा है एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप फुलफिल करते हैं, आप यहाँ पर कंप्लीट करेंगे और उसके बाद यहाँ से इसको सेव कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है क्वालिफिकेशन का, ये आपका ओपन हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर है टेंथ की डिटेल्स या मैट्रिकुलेशन की डिटेल्स जो आपके आप यहाँ पर फिल करेंगे। टाइटल में आपको टेंथ, आईटीआई, डिप्लोमा या एनी अदर का ऑप्शन मिल जाता है, आप टेंथ यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन नेम में आप एसएससी या टेंथ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद मार्क्स ऑब्टेन, कितने नंबर्स आपने गेन किए हैं और कितने नंबर में से किए हैं वो आपको यहाँ बताना होगा। और इसके बाद आपकी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी। आपको आपका बोर्ड का नाम देना है। इसके बाद आपको आपका जो ईयर ऑफ पासिंग है वो आपको देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको देना है मोड ऑफ डिग्री।
जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर रेगुलर है, डिस्टेंस है, वो आपको अपलोड करना होगा और पीडीएफ फॉर्मेट में आपका जो सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट है वो आप अपलोड कर सकते हैं। साइज आपको यहाँ पर दिया गया है, ब्राउज के माध्यम से आप यहाँ पर फाइल को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो डाटा है वो यहाँ पर देखिए सेव हो जाएगी। सेव होने के बाद आपके सामने दोबारा से यही ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अब देखिए अगर उस पोस्ट के लिए आईटीआई मैंडेटरी है आईटीआई दीजिए, डिप्लोमा मैंडेटरी है डिप्लोमा दीजिए, और इसके अलावा भी अगर कोई क्वालिफिकेशन आप देना चाहें तो आप एनी अदर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंडेटरी डिटेल्स को आपको फिल करना होगा। सर्टिफिकेट यहाँ मांगा गया है, स्ट्रीम आपकी आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर मार्क्स ऑब्टेन, आपके मैक्सिमम मार्क्स, आपकी परसेंटेज, आपका यूनिवर्सिटी, आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो पासिंग ईयर है वो सब आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर इन चीज़ों को सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद मोड ऑफ डिग्री सेलेक्ट करनी है और सेम आपको यहाँ पर ये भी अपलोड करना होगा। ऐसे ही फ्रेंड्स मान लीजिए आप ग्रेजुएट के अलावा यहाँ पर मान लीजिए डिप्लोमा पास आउट हैं आप और डिप्लोमा की एंट्री करना चाहें तो आप डिप्लोमा भी कर सकते हैं। और इसके अलावा जैसे मैंने कहा कोई अदर क्वालिफिकेशन है आप उसकी भी एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका डिक्लेरेशन सेक्शन, तो आपको डिक्लेरेशन करना है। डिक्लेयर करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख अपनी जो फिल डिटेल्स हैं उनको देखना चाहें तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ से सबमिट इसको कर देंगे। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपको पेमेंट करना है और उसके बाद आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए यहाँ पर डिटेल्स को ध्यान से चेक करें और उसके बाद ही सबमिट करके पेमेंट कंप्लीट कर दें। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर देखिए आपका जो रजिस्ट्रेशन डिटेल्स है वो आपको देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पर आपको मिलता है आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, आपका फॉर्म अभी पेंडिंग है क्योंकि आपने फीस पे नहीं की है। और पेमेंट फ्रेंड्स यहाँ पर आप जो है आपको एक दिन बाद मतलब एक बिजनेस डे बाद आप यहाँ पर कंप्लीट करें। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। मतलब जैसे आपने अभी तक अपने अपने डिटेल्स को कंप्लीट कर दिया है, अब आप यहाँ पर इसका प्रिंट आउट लेके रख सकते हैं अपने पास। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको next day, next business day आपको ट्राई करना है और उसके बाद यहाँ पर लॉगिन करके पे फी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और अपने पेमेंट को कंफर्म करना है। पेमेंट कंफर्म करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर स्टेट बैंक कलेक्ट सिस्टम आपका ओपन होता है, जिसमें फ्रेंड्स आपको ये डिक्लेयर करना होगा, प्रोसीड करना होगा और इसके बाद यहाँ पर पेमेंट कैटेगरी में फ्रेंड्स एडवर्टाइजमेंट नंबर 02/2020 आप सेलेक्ट करेंगे, आपका application number, date of birth और यहाँ से आप इसको सबमिट कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपकी डाटा अभी वेरीफाई नहीं हुई है क्योंकि अभी हमने रजिस्ट्रेशन किया है। तो रजिस्ट्रेशन करने के नेक्स्ट डे मतलब अगले वर्किंग डे, अगले बिजनेस डे पर आपको ये ट्राई करना है और उसके बाद लॉगिन करके दोबारा से आप डिटेल्स को फिल करेंगे तो आप यहाँ पर आपकी डिटेल्स आ जाएंगी और उसके बाद किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से आप पेमेंट कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो पेमेंट वाला ऑप्शन है यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर आपको मिल जाएगा सैंपल के तौर पर जैसा यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ जो है वो आपको इस फॉर्मेट में लिखनी होगी और ये फ्रेंड्स यहाँ पर आप इस फॉर्मेट में लिखेंगे डेट ऑफ बर्थ और आपका रजिस्टर, आपका एप्लीकेशन नंबर और उसके बाद यहाँ पर अपने पेमेंट को कंफर्म करेंगे और पेमेंट कंफर्म होने के बाद आप अपना जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी डिटेल्स मैंने आपको बताई है पीएसएसबी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि फ्रेंड्स जूनियर ड्राफ्टमैन 02/2021 के लिए है, इसका फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं इसके बारे में हमने इस वीडियो में बात की। अगर फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.